हेलो सर।
नमस्कार, कैसी हैं आप?
मैं अच्छी हूँ।
सो बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपको, ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप अ, जो है सेकंड नंबर पर आए हैं इस बार।
हाँ सर, थैंक यू।
और पिछली बार कौन से नंबर पर आए थे?
पिछली बार जब मैंने पार्टिसिपेट किया था, एक साल पहले भी मैंने पार्टिसिपेट किया था, उसमें तो हाँ, उसमें तो मैं टॉप ट्वेंटी में नहीं थी।
हाँ, मुझे याद है। अच्छा, उसमें नहीं थे।
हाँ हाँ, उसमें नहीं थी। और बहुत पहले, शायद तीन साल पहले, मतलब मैंने सीखा नहीं था उस वक्त, तो टॉप ट्वेंटी में फिर आई थी।
<laughs> अच्छा, तो मुझे आपसे कुछ सवाल करने हैं आपके पूरे एक्सपीरियंस को लेकर।
हाँ।
आप कंफर्टेबल हैं?
हाँ
अच्छा, तो अब आप क्योंकि सेकंड नंबर बहुत अच्छी पोजीशन है, आप समझते ही हैं, तो कैसा लगा आपको सेकंड पोजीशन पर आकर?
सर, बहुत अच्छा लगा। मतलब मुझे सबको सुन के ऐसा नहीं लगा था कि ऐसा आ जाएगा इतना अच्छा नंबर। मतलब जब पहली बार, मतलब ऐसे बोलते हैं ना कि अ, किसी और से कंपटीशन नहीं करना है, खुद से करना है।
हाँ।
तो मैं ऐसे करके आई थी क्योंकि पिछली बार एक साल पहले जब मैं पार्टिसिपेट किया था तो मतलब टॉप ट्वेंटी में भी नहीं थी। तो मेरा ये था माइंड में कि अगर टॉप टेन में भी सिलेक्शन हो जाता मेरा तो मतलब तो बहुत अच्छी मानूँगी, ऐसा नहीं कि मैं हार गई ऐसा कुछ सोचूँगी, क्योंकि खुद से ही करना था मुझे कंपटीशन।
हम्म। बिल्कुल।
तो हम, अ, फिर टॉप टेन में सिलेक्शन हुआ और ऐसे ही, मतलब तो बहुत अच्छा लगा मुझे, क्योंकि मुझे बस टेस्ट करना था जो भी मैं कर रही हूँ वो अच्छा जा रहा है या नहीं, मैं कहाँ स्टैंड करती हूँ। तो इसीलिए बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिला मुझे सब देखने के लिए।
हम्म।
बहुत।
आपने मेरे अग, अगले सवाल का जवाब दे दिया है। <laughs> तो म्यूजिक में इस तरह के पार्ट इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए किस चीज़ ने आपको इंस्पायर किया?
<laughs>
मतलब अ, पहले भी आपने पार्टिसिपेट किया है, क्या चीज़ आपको इंस्पायर करती है कि आपको इस तरह के कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहिए?
सर, जैसे कि मैंने बताया कि मुझे बस देखना था कि मैं कहाँ स्टैंड करती हूँ, और बस लोगों को देख के, जैसे कि आपने देखा कि काफी सारे एज ग्रुप के लोग उम, जो अ, उस टाइम में तो सोचते हैं कि हम नहीं कर पाए, वो लोग गिव अप करते हैं, फिर भी मतलब वो लोगों को देख के हमें भी इंस्पिरेशन मिलती है सब लोग को देख के।
हम्म।
तो वही बस एनवायरनमेंट जो होते हैं, जो म्यूजिशियन मिलते हैं, मतलब उसमें जो वाइब्रेशन होते हैं बहुत अच्छा होता है। तो मतलब मुझे बस ऐसा नहीं, कंपटीशन भी था पर एक ये भी था कि मतलब मुझे वो एनवायरनमेंट बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने सोचा कि ये अच्छा मौका है जाने के लिए, तो ऐसे।
तो कोई खास खास तैयारी कुछ आपने की थी इसके लिए? अ, सीख रहे थे आई थिंक आप इस बार तो, है ना?
हाँ।
गुड गुड, क्लासिकल सीख रहे हैं?
हाँ सर, मैं क्लासिकल सीख रही हूँ, मतलब तीन साल से मैं क्लासिकल सीख रही हूँ।
Good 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 good. आप अ, जो है कोई ऐसा शेयर करना चाहेंगे मुझसे, कोई ऐसा स्पेसिफिक पॉइंट जब आपको थोड़ा सा चैलेंजिंग लगा हो ड्यूरिंग ऑल थ्री राउंड्स?
और सर आपका आवाज़ थोड़ा सा कट गया था, आप क्या बोल?
आ, कोई ऐसा स्पेसिफिक पॉइंट, कोई ऐसा टाइम बता शेयर करना चाहेंगी ड्यूरिंग ऑल थ्री राउंड्स जो आपको थोड़ा चैलेंजिंग लगा हो कि ये थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है?
हाँ, तो जैसे कि फर्स्ट राउंड वो हुआ था उसमें तो अ, थोड़ा बहुत पता चल गया था डेट का बहुत पहले से, तो मतलब मैंने एक सॉन्ग तो मतलब प्रिपेयर करके रख लिया था, वो तो मतलब थोड़ा बहुत पता था मुझे।
<laughs>
उसके बाद जो सॉन्ग सेकेंड राउंड में था उसमें मतलब मैंने प्रिपेयर कर लिया था, पर एक ये होते हैं ना कि उम, फिर से रिवाइज करना और ए, और डिटेलिंग जानना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। मत- एक वीक में मेरा पकड़ इतना जल्दी नहीं है, तो वो थोड़ा सा चैलेंजिंग था। पर वो सॉन्ग मैंने पहले कर लिया था, पर थोड़ा सा नर्वस हो गई थी मैं। और थर्ड राउंड में जो दिया था उसमें वो वो जो बरसों एक आए थे मैंने, तो वो बहुत <laughs> बहुत ही पहले, मतलब वो तो बहुत पॉपुलर सॉन्ग है, बस ऐसे ही सुना था, पर बहुत पहले का था।
पर आपने बहुत डिफरेंट टाइप का अटेम्प्ट किया गाना।
हाँ, बहुत ही डिफरेंट था, तो मैं सोच रही थी पता नहीं कैसे होगा।
<laughs>
<laughs> मैंने सोचा चलो गा देती हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, तो चैलेंजिंग था मेरे लिए थोड़ा बहुत।
तो आपको आ, आ, क्या लगता है कि इस तरह के कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करना ए- एक कैरियर के रूप में या आपका पैशन है, उसमें किस तरह से इम्पैक्ट करता है उसको इस तरह की एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करना?
हाँ तो सर एक ये भी है, जब अगर हम पार्टिसिपेट करती है तो हम पता चलते है कि हमारी वीकनेस कहाँ है और अ, कम जैसे कि मान लो कोई करियर ऑप्शन चूज करता है तो उसको एटलीस्ट ये आइडिया होना चाहिए कि कंपटीशन बाहर में कितना स्ट्रोंग है, लोग कैसे गाते हैं। तो ये भी एक थोड़ा सा हमें ये सब देख के मोटिवेशन मिलता है और हमें ऐसा लगता है नहीं अब तो और भी मेहनत करना है।
हम्म।
मतलब तो सब लोग बहुत अच्छा गाते हैं, मतलब इंडिया तो ऐसे है कि मतलब ऐसे बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड है लोग, हर जगह टैलेंट ही मिलते हैं, तो उसमें से मतलब हमें बहुत ज्यादा डेडिकेशन और हार्डवर्क और कभी भी अ, मतलब ईगो नहीं आना चाहिए बीच में, और बस काम करते रहना चाहिए, तो वही है।
हम्म। हम्म। वैसे टफ कंपटीशन था
हाँ सर <laughs> मैंने ये नहीं सोचा था कि मतलब टॉप टू तो मैंने सोचा नहीं था, मैंने सोचा कि टॉप टेन आ जाए अच्छी बात है, मैंने ये सोच के रखा था।
आपका? <laughs> तो आप अपने जैसे बाकी लोगों को क्या सलाह देना चाहेंगे?
मैं तो बस बोलना चाहती हूँ सर कि जो भी आप कंपटीशन में पार्ट कर लेते हैं और अगर ना भी आए, अगर जैसे कि मान लो मैंने भी बोला, मेरा पिछले जब मैंने पार्टिसिपेट किया वो एक साल में था, वो मैं टॉप ट्वेंटी में भी नहीं आया थी मैं, मतलब उस दिन तो मतलब काफी डिसअपॉइंटमेंट हुआ था मुझे कि तुम तो मेरा ये था कि मुझे और भी मेहनत करना चाहिए। तो मैंने बहुत ही मतलब जितना मतलब मुझसे हो सकता है मतलब मैंने बहुत प्रैक्टिस किया। तो बस ये है कि मोटिवेशन ढूंढना चाहिए और इस चीज को हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारी हार हो गई, तो बस वही ही है।
हम्म। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और उम, आपको लगता है इस तरह के कॉम्पिटिशन्स जो है, talent हंट या इस तरह की जितनी भी एक्टिविटीज हैं, अ, ये कितनी ज़रूरी हैं अ, नए न्यू कमर्स के लिए और जो अ, आने वाले कलाकार हैं उनके लिए इस तरह की एक्टिविटीज कितनी ज़रूरी है, या हमारे इस प्लेटफॉर्म के बारे में आप कुछ कहना चाहें, अगर कोई आपका फीडबैक हो?
हाँ सर, बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी दिया है आप सबने अरेंज करके, और मैम और सर मतलब बहुत अच्छे तरीके से इवाल्यूएट किया है, जो भी आया है मतलब बहुत ही फेयर हुआ है। और सब मतलब एक ये है ना, सबको सुन के बहुत ही अच्छा लगा। जो भी आए, ऐसा नहीं कि कोई कुछ भी गा रहा है, मतलब समझ सबको समझ में आता है, सुर में है।
हम्म हम्म
तो बहुत बड़ी बात होती है सुर में गाना, मतलब वो भी सबके सामने, मतलब हम जब नर्वस हो जाते तो चीजें हिलने लग जाती है बहुत ज्यादा, एक प्लेस में नहीं हो पाता क्योंकि हम घर में गाना और सबके सामने गाने में थोड़ा सा डिफरेंस होता है।
हम्म। लेकिन आपके किसी भी राउंड में ऐसा नहीं लगा कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल जरा सा भी कम है।
<laughs> पर थोड़ा सा पता नहीं, थोड़ा सा मुझे लगा था पता नहीं शायद लोगों को फील हुआ है, मैं बस ऐसी आँख बंद।
नहीं, आपका कॉन्फिडेंस लेवल एकदम हाई लगा। मैंने तीनों राउंड में आपको सुना, मतलब एक बार भी ऐसा नहीं लगा, आप पूरे कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंट थे। और देखिए आपने ए, अपने ऊपर काम किया है, उस चीज का आपको एहसास है। और यही ट्रेनिंग जो चीज है सबसे पहले आपके अंदर जो बदलाव लाती है, जो शिक्षा है, एजुकेशन है, वो सबसे पहले जो आपके अंदर बदलाव आता है वो यही होता है कि I know, मतलब मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ। तो जो अवेयरनेस अपने बारे में जो सबसे पहली चीज होती है वो है कॉन्फिडेंस।
हाँ।
तो आपने जैसे कि अपने बारे में बताया कि पहले आप टॉप ट्वेंटी में नहीं आए, लेकिन आपने मेहनत की, आपने सीखा, तो उस चीज का इम्पैक्ट दिखता है, उसका कॉन्फिडेंस भी दिखता है। तो मेरी तरफ से, टीम की तरफ से ढेर सारी आपको शुभकामनाएँ और बहुत बहुत सारा आपको जो है आ, आगे बढ़ने के लिए दुआएँ कि खूब आप अच्छा गाएँ और इसी तरह आप जो खुशियाँ बांटते रहें, अपने ढेर सारी फैन फॉलोइंग आप बनाएँ। और कोई फीडबैक देना चाहेंगी आगे के लिए हमें?
हाँ सर, आप जैसे कि ह- हमेशा ऑर्गेनाइज करते हैं डिफरेंट एज ग्रुप के लिए, आप ऐसे ही मतलब और भी कंटिन्यू रखिए।
<laughs>
<laughs> बहुत ही अच्छा लगता है जैसे हम जुड़ते हैं, सबको सुनते हैं तो दूसरे।
जी, फर्स्ट राउंड तो हमने लाइव दिखाया था यूट्यूब पर।
हाँ।
<laughs> तो हमें लगा कि और बाकी लोगों को भी पता चलेगा कि ऑडिशन में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, है ना।
हाँ।
तो फर्स्ट राउंड को हमने इसलिए, ताकि सबको ये ना लगे कि किस तरह से क्या डिसीजन हुआ, तो इसलिए भी हमने सबको साथ में हर राउंड में जुड़ने के लिए कहा, ताकि आपको पता हो कि सामने वाला क्या गा रहा है। तो आप लोगों की फीडबैक के आधार पर ही हम लोग चीज़ें ट्राई करते हैं, नई नई चीज़ें ऐड करते हैं।
हाँ।
और अभी हम प्लान कर रहे हैं, क्योंकि आपका ऑडिशंस आपके चल रहे थे तो अंडर एटीन वाले लोग मैसेज कर रहे थे कि हमारा कब होगा, हमारा कब होगा।
हाँ।
तो अब हम कोशिश करेंगे कि अंडर एटीन वाले लोगों का ज़रूर उसमें जो है। और ट्रॉफी मिली आपको?
अभी तक तो आया नहीं, थोड़ा सा मतलब मेरा प्लेस थोड़ा सा दूर है इस वजह से भी।
हाँ हाँ, वो मुझे कुछ अ, कल मुझे बता रहे थे कि वो पहले जो है अ, नोएडा हमारे ऑफिस में आएगा, फिर वहाँ से फिर वो दूसरे कोरियर से भेजेंगे, क्योंकि सारी कोरियर फैसिल सर्विसेज अवेलेबल नहीं है आपके यहाँ। इम्फाल में है ना आप शायद, है ना?
हाँ हाँ सर।
तो वहाँ पर वो सारे कोरियर सर्विसेज नहीं है, तो बट हम भेजेंगे आपको ज़रूर, जल्दी ही भेजेंगे। ठीक है।
हाँ सर।
और आपको फिर से ढेर सारी शुभकामनाएँ, अपना ख्याल रखें आप, खुश रहें और ऐसे ही दिल से गाते रहें। आप बहुत कॉन्फिडेंट होके गाते हैं और मन में भी आप कॉन्फिडेंट रहिए बिल्कुल। आपको कोई, आपके सुर एकदम सटीक है, एकदम अपनी जगह पे इतने संभाल के लगाते हो। और ये गाना जो आपने अटेम्प्ट किया था, मुझे लग रहा था कि गड़बड़ होगी कुछ, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ गड़बड़ होगी, क्योंकि जितना इसमें वेरिएशन और इधर जाना उधर जाना, फिर जो चीजें हैं इसमें, तो मुझे ऐसा लगा शुरू में कि शायद गड़बड़ हो जाएगी आपसे, लेकिन आपने संभाल लिया बहुत अच्छे से।
हम्म,
<laughs> तो आप इसी तरह गाते रहें और अपने को इम्प्रूव करते रहें, और जो भी माध्यम मिलता है सीखने का, अपने को बेहतर करने का, जो भी प्लेटफॉर्म मिलता है कहीं भी गाने का, वहीं आप गाएँ।
हाँ सर।
तो ये आपको सारी चीजें आपको बेहतर करती हैं, है ना।
हाँ हाँ डेफिनेटली।
ठीक है, जल्दी ही आपको आपकी ट्रॉफी मिल जाएगी। अपना फोटो जरूर शेयर करिएगा ट्रॉफी के साथ। ठीक है।
हाँ सर, थैंक यू।
ठीक है, चलिए, नमस्कार। नमस्कार।